जय हिंद दोस्तों, welcome T9schools. दोस्तों हम सभी को क्रिप्टो के साथ साथ शेयर मार्केट में भी इन्वेस्ट करना ही चाहिए, क्योंकि जितने ज़्यादा हमारे पास तरीके होंगे इन्वेस्टमेंट के, उतना ज़्यादा हमारा फ्यूचर सिक्योर हो सकता है। क्रिप्टो में आपका हाई रिटर्न होता है और दोस्तों लेकिन वहां पर रिस्क भी हाई होता है। शेयर मार्केट में आपका रिटर्न उतना हाई नहीं रहता, लेकिन वहीं पर आपका रिस्क भी थोड़ा सा कम हो जाता है। तो दोस्तों आज बात करेंगे यहाँ पर एलआईसी के share price के बारे में। दोस्तों एलआईसी का आईपीओ लॉन्च होने के बाद से अभी तक एलआईसी के share price में लगातार गिरावट नजर आ रही थी, लेकिन दोस्तों अब अचानक से एलआईसी का share price बढ़ना शुरू हो गया है। इसके पीछे कौन-कौन से रीजन है, कौन-कौन सी रिपोर्ट्स आई हैं और दोस्तों फाइनली एलआईसी का प्राइस कहां तक जा सकता है आने वाले एक डेढ़ साल के अंदर, इसकी पूरी की पूरी डिटेल्स आपको यहां पर मैं शेयर करने वाला हूं। साथ ही आपको एक भी रुपया बिना इन्वेस्टमेंट किए कैसे एक बड़ी अर्निंग डेली बेसिस पर करनी है उसके बारे में बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही उसके पास वाला बेल बटन भी प्रेस कर लें। तो दोस्तों एलआईसी का जो प्राइस था, एलआईसी का जो शेयर मार्केट में यानी आईपीओ जो प्राइस था वो 900 से भी ऊपर था, लेकिन दोस्तों जब ये शेयर लॉन्च हुआ तो इसका जो प्राइस था वो 872 के आसपास था। उसके बाद एलआईसी के प्राइस में लगातार गिरावट आई और दोस्तों ये गिरावट कहां तक पहुंची, चलिए सभी के बारे में बात करते हैं। फिलहाल मैं आपको बता दूं एशिया का सबसे बड़ा मार्केट कैप वाला आईपीओ यानी 6 लाख करोड़ रुपए के मार्केट कैप के साथ ये लॉन्च हुआ था और उम्मीद ये थी कि इस आईपीओ पर, आईपीओ रेट पर जो शेयर मिल रहे थे उसके कंपैरिजन में जो शेयर का प्राइस होगा एलआईसी के वो कहीं अधिक होगा। यही कारण था कि बहुत सारे लोगों ने एलआईसी के आईपीओ में बड़ी मात्रा में इन्वेस्ट किया था, लेकिन दोस्तों एलआईसी ने अभी तक तो लोगों को निराश ही किया है। इशू प्राइस था, यानी जो आईपीओ में इशू प्राइस था एलआईसी का वो था नौ सौ उनचास और दोस्तों इसके बाद इसका जो लोवेस्ट प्राइस अभी तक गया है शेयर का, जो कि 20 जून 2022 को लोवेस्ट गया था छह सौ पचास रुपए, और इसका अभी जो करंट प्राइस चल रहा है वो चल रहा है 701। टोटल लॉस अभी तक जो देखा गया है इस शेयर में वो 26.1% का देखा गया है। आईपीओ अलॉटमेंट प्राइस था पॉलिसी होल्डर्स के लिए आठ सौ उनचास रुपए, रिटेल एंड एलआईसी एम्प्लॉइज के लिए दो नौ सौ दो रुपए और इस प्राइस पर बहुत सारे लोगों ने इस आईपीओ को खरीदा था। इसका लोवेस्ट प्राइस जैसा कि मैंने अभी बताया आपको छह सौ पचास रुपए गया था 20 जून 2022 को और इस समय पर लोग काफी निराश हो गए थे क्योंकि ऑलरेडी लगभग 30% की गिरावट देखी जा चुकी थी मार्केट कैप में एलआईसी के। एलआईसी के शेयर में 6 लाख करोड़ रुपए से घटकर एलआईसी का जो मार्केट कैप था वो 4 लाख करोड़ के आसपास आ चुका था। लेकिन दोस्तों 20 जून 2022 के बाद लगातार अभी तक पिछले 15-16 दिनों में एलआईसी का शेयर जो प्राइस है वो लगातार ग्रो कर रहा है और ग्रो करके इसका करंट प्राइस 701 पर पहुंच चुका है और इसमें रिकवरी अभी तक 8.1% की देखी गई है। इंपैक्ट कहां से आया, चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। यानी जो एलआईसी का प्राइस लगातार गिर रहा था वो प्राइस लगातार बढ़ना कैसे शुरू हुआ और कहां तक जाएगा उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन फिलहाल इंपैक्ट कहां से आया जिसकी वजह से इसका प्राइस बढ़ना शुरू हो गया, चलिए इसके बारे में बताते हैं।
सबसे पहले तो दोस्तों एलआईसी ने अनाउंसमेंट अनाउंसमेंट किया कि एलआईसी की जो इंडियन एम्बेडेड वैल्यू की रिपोर्ट है, इंडियन एम्बेडेड वैल्यू के जो आंकड़े हैं उसे रिलीज करने में एलआईसी को थोड़ा सा टाइम लग रहा है और 15 जुलाई को ये आंकड़े रिलीज कर दिए जाएंगे। इन आंकड़ों पर सभी की खबर है, जिन लोगों ने भी ये share price खरीद शेयर खरीदा हुआ है या जो लोग अभी इस शेयर को खरीदने की सोच रहे हैं। यही कारण है कि 15 जून के बाद से जब से अपडेट आया है एलआईसी के प्राइस में थोड़ी सी अपडेट आई है, थोड़ी सी बढ़ोतरी आई है, क्योंकि इस प्राइस पर बहुत सारे लोगों ने एलआईसी के शेयर को अब खरीदना शुरू कर दिया है। फर्स्ट एनुअल जनरल मीटिंग होगी, एजीएम जो होती है 27 सितंबर को, यह भी अनाउंसमेंट एलआईसी की तरफ से किया गया और दोस्तों इसमें भी बहुत सारे अनाउंसमेंट हो सकते हैं, इसको लेकर भी लोग काफी आतुर हैं। मोतीलाल ओसवाल एलआईसी की रिपोर्ट, उसने मोतीलाल ओसवाल ने हाल फिलहाल में एलआईसी के ऊपर एक रिपोर्ट पब्लिश की। रिपोर्ट में उन्होंने इसका जो बाई टारगेट रखा वो रखा दोस्तों 830 रुपए और साथ में बोला कि एलआईसी इंश्योरेंस लीडर है, स्ट्रॉन्ग ब्रांड इमेज है, गुड डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है। एलआईसी का एफवाई 2022 में यानी फाइनेंशियल ईयर 2022 में इंश्योरेंस कारोबार में जो नया प्रीमियम अभी तक आया है उसमें 63% यानी तिरसठ परसेंट हिस्सेदारी खाली एलआईसी की ही है। इंश्योरेंस कारोबार के एपीई का 46% हिस्सा एलआईसी के पास है। 13 लाख लोगों का स्ट्रॉन्ग नेटवर्क एलआईसी का है। टोटल इंश्योरेंस इंडस्ट्री का चौवन परसेंट हिस्सा अकेले एलआईसी के पास है। ये सारी की सारी चीजें रिपोर्ट में पब्लिश की गई हैं और ये सारी की सारी जो चीजें हैं ये वास्तव में एलआईसी को मार्केट लीडर बनाती हैं इंश्योरेंस सेक्टर में इंडिया में। इसीलिए दोस्तों मल्टीपल रिपोर्ट पब्लिश की गई और दोस्तों LIC share price का जो टारगेट रखा गया वो रखा गया 830 रुपये, यानी मोतीलाल ओसवाल कहता है कि एलआईसी की इस समय पर जो फेयर वैल्यू है वो 830 रुपये होनी चाहिए। B O F A S E C कहता है कि एलआईसी की इस समय पर जो फेयर वैल्यू है वो 930 रुपये होनी चाहिए और जेपी मॉर्गन कहता है कि एलआईसी की फेयर वैल्यू इस समय पर 840 रुपये होनी चाहिए, जो कि आज का जो प्राइस चल रहा है एलआईसी का 701 रुपये के आसपास, उसके कंपैरिजन में कहीं अधिक है। यानी दोस्तों निचले स्तर पर लोगों ने एलआईसी को एक बार फिर से यहां पर खरीदना शुरू कर दिया। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या एलआईसी का प्राइस 2000 रुपये तक जाने वाला है? तो दोस्तों एलआईसी का share price जो है 2000 रुपये तक जाने में तो अभी काफ़ी टाइम लगने वाला है, बहुत जल्दी ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन हाँ, जिस प्राइस पर आईपीओ लॉन्च हुआ था 950 के आसपास, 930 के आसपास, यानी 850 से 1000 रुपए के बीच में एलआईसी का प्राइस आने वाले समय में जा सकता है। लेकिन इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं, अगर आपको एक भी रुपया बिना इन्वेस्टमेंट किए एक बड़े ब्रोकरेज फर्म के साथ 10 से 20 मिनट डेली बेसिस पर काम करके डेली बेसिस के 1000 से 10,000 रुपए तक की अर्निंग करनी है तो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो सबसे पहला लिंक मैंने दे दिया है उस पर क्लिक करके Signup करें। Signup करने के बाद KYC कंप्लीट करें। KYC कंप्लीट करने के बाद कंपनी आपको फोन करके जानकारी दे देगी कि कैसे यहाँ पर डेली 10 से 20 मिनट काम करके आप बहुत ही बड़ी अर्निंग कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, ऑल the very best. इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें लेटेस्ट अपडेट्स पाते रहने के लिए। Thank you.